हेलो फ्रेंड्स, Ranu ki apni rasoi में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो बिना मेहनत के आज हम बनाने वाले हैं गेहूँ के आटे से पिज़्ज़ा, वो भी बिना मेहनत के। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपनी ricepe. और ricepe स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर ricepe पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो कैसी लगी ये कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो ये ricepe बनाने के लिए मैंने गेहूं का आटा लगाया हुआ है। गेहूं का आटा लगाने के बाद दो चार लोइयाँ काट ली। लोइयाँ काटने के बाद एक लोई अच्छे से रोल करके उसको और फिर एक पतली सी रोटी बनाएंगे, जैसे आप नॉर्मली रोटी डेली घर में बनाते हैं। और उसमें मैंने ये कुछ सब्जियां बनाकर रखी हुई थी, बस उसी में ये सब्जी ऊपर से लगा दूंगी। ऊपर से सब्जी लगाने के बाद ये कुछ मेरे पास चीज़ पड़ी हुई थी, तो मैंने सोचा इसी में चलो ऐड कर देती हूँ। तो ये मैंने इसमें ऊपर से चीज़ डाल दी है और चीज़ डालने के बाद मैं दूसरी रोटी भी तैयार कर लूँगी ऐसे ही। ये रोटी भी देखिए मेरी तैयार हो गई है और ऊपर से मैं इस रोटी को इसी के ऊपर से ऐसे लगा दूँगी। और दोनों रोटियों को आपस में अच्छे से लगाने के बाद साइड साइड से पूरा इसको अच्छे से चिपका देंगे ताकि ये सब्जियां निकले नहीं और खुले भी नहीं है और आराम से अच्छे से चिपक जाए, बिना किसी मेहनत के, बिना तेल, बिना पानी, बिना आटे, किसी से नहीं, बस ऐसे ही आपस में चिपक जाएंगी। बस साइड साइड से इसको अच्छे से इसके जॉइंट को मोड़ देंगे। इसका जॉइंट मोड़ने के बाद इसमें कुछ अच्छी सी डिज़ाइन दे देंगे, जो भी आपसे आती हो। हाथ से डिज़ाइन देना हो हाथ से दे दीजिए, जैसे आप लोग गुजिया बनाते हैं ना हाथ से, वैसे ही। और अगर आपको कुछ करछी वगैरह से कुछ डिज़ाइन बनानी हो आप वो भी बना सकते हैं, जैसी आपकी इच्छा। ये देखिए हमारी रोटी तैयार हो गई है। अब इसमें एक पैन में मैंने तेल गरम करने के लिए थोड़ा सा रख दिया है। अब बस इसी में अपनी वही रोटी को डाल दिया है। अब बस दो चार मिनट जैसे ही होगा इस रोटी को पलट देंगे। रोटी पलटने के बाद इसमें दूसरी तरफ भी ऑयल लगा लेंगे। इसमें दूसरी तरफ भी पलट कर अच्छे से ऑयल लगा देंगे ताकि ये दोनों तरफ से अच्छे से पक जाए। और याद रहे इसको एकदम लो आंच में ही पकानी है, क्योंकि ज़्यादा हाई फ्लेम कर देंगे तो ये फिर जल जाएगी। ये देखिए ये हमारा पिज़्ज़ा रेडी हो गया ना, कितना बढ़िया दोनों तरफ से सिका है, बढ़िया फूला फूला। अब चलिए हम इसको कट कर लेते हैं। और इसको कट करने के बाद बस इसको या तो सॉस मिला लें ऊपर से, कोई चॉकलेट सिरप, जो भी आपको पसंद हो इसमें ऊपर से गार्निश करके और बस इसको सर्व कीजिए। और हाँ, इतनी जल्दी बनने वाला ये पिज़्ज़ा है कि आप इसको बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। इसके साथ जो बच्चे सब्ज़ी वगैरह नहीं खाते हैं उनका सब्ज़ी भी हो जाएगा।
और बच्चे खुशी से खा भी लेंगे। ये देखिए, है ना कितना अच्छा पिज़्ज़ा। आप इस ricepe को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये ricepe कैसी लगी इसको मुझे ज़रूर बात और अगर आपने आज से पहले इस तरह की ricepe बनाई है तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा और नहीं बनाई है तो भी बताइएगा और ricepe आपको कैसी लगी ये भी ज़रूर बताइएगा।
एक।
तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thanks for watching.